बस एक फोन घुमाओ, घर पर सामान पाओ। अब बाजार जाकर ही राशन खरीदने की क्या है जरूरत, जब ओए मार्ट है आपके लिए तैयार। ओए मार्ट के मोबाइल ऐप या वेबसाइट से करें खुलकर खरीदारी और पाएं होम डिलीवरी। घरेलू सामान की डिलीवरी नवगछिया अनुमंडल के किसी भी क्षेत्र में। संपर्क करें 8340371787, 7325052437। ओए मार्ट ऑनलाइन मार्केट।
GS news पर चल रहे प्रश्नोत्तरी प्रतियोगिता में आज का सवाल, भारत एवं अमेरिका के बाद किस देश ने टिकटॉक ऐप को बैन कर दिया है? A Pakistan, B Bangladesh, C England या डी अफ्रीका। वीडियो को रोककर अपना जवाब कमेंट बॉक्स में जरूर दें। भागलपुर 0 माइल के पास भारी मात्रा में गांजा बरामद। भागलपुर के 0 माइल थाना स्थित बाईपास पर मंगलवार को एक कंटेनर से भारी मात्रा में गांजा बरामद किया गया। यह बरामदगी पटना से आई नारकोटिक्स विभाग की टीम के द्वारा की गई। इस दौरान 3 लोगों को भी गिरफ्तार किया गया है। बताया जा रहा है कि नारकोटिक्स विभाग की टीम को गुप्त सूचना मिली थी कि एक कंटेनर से भारी मात्रा में गांजा की तस्करी होने वाली है। इसी बीच टीम ने 0 माइल थाना के समीप बाईपास पर छानबीन शुरू कर दी। इसी क्रम में पंजाब के नंबर PB 1313 के ट्रक को रोका गया, जबकि जांच की गई उससे भारी मात्रा में गांजा की बरामदगी हुई है। बताया जा रहा है कि कंटेनर में 1 किलो के 500 से अधिक पैकेट गांजा का बरामद किया गया है। फिलहाल पैकेट की गिनती की प्रक्रिया थाने में की जा रही थी। तीनों आरोपियों को थाने की हाजत में बंद कर दिया गया था। वहीं खबर लिखे जाने तक देर संध्या तक पुलिस कार्रवाई करने में जुटी हुई। नवगछिया संजीव कुमार सिंह आज करेंगे गोपालपुर विधानसभा से नामांकन। गोपालपुर विधानसभा क्षेत्र से पहली बार अपनी किस्मत आजमाने तितरी निवासी संजीव कुमार सिंह उर्फ झाबोदा राजपा की ओर से चुनावी मैदान में हैं, जो आज बुधवार को दिन के 11 बजे नामांकन पत्र दाखिल करेंगे। वहीं उनके समर्थकों ने दावा किया कि गोपालपुर विधानसभा में बहुमत से जीत दर्ज करेंगे। उन्होंने यह भी कहा कि सत्ता और चेहरा परिवर्तन अनिवार्य है, इसलिए संजीव कुमार सिंह पहली बार चुनावी मैदान में हैं। नवगछिया में एसडीओ ने दुर्गा पूजा समितियों के साथ की बैठक, दिए निर्देश। कहा दुर्गा पूजा के दौरान भीड़ पर रखे नियंत्रण, कोविड-19 के सरकारी नियमों का कराए पालन। नवगछिया अनुमंडल कार्यालय में एसडीओ अखिलेश कुमार की अध्यक्षता में दुर्गा पूजा को लेकर पूजा समितियों के साथ बैठक आयोजित की गई। बैठक में तेतरी, सैदपुर, पचगछिया, साहू पर्वता एवं राघोपुर पूजा समिति के सदस्य शामिल हुए। बैठक के दौरान अनुमंडल पदाधिकारी ने सभी पूजा समिति को दुर्गा पूजा के दौरान मंदिर प्रांगण में भीड़ इकट्ठा नहीं हो, इसकी व्यवस्था सुनिश्चित करने का निर्देश दिया। एसडीओ ने पूजा समितियों को निर्देश दिया है कि मंदिर प्रांगण में कोविड-19 को देखते हुए सरकार द्वारा जारी किए गए सभी दिशा निर्देशों का 100% पालन करें। नियमों का उल्लंघन होने पर पूजा समितियों के विरुद्ध कार्रवाई की।
गोपालपुर विधानसभा से राजद प्रत्याशी ने भरा पर्चा। राष्ट्रीय जनता दल नवगछिया की ओर से महागठबंधन के गोपालपुर विधानसभा प्रत्याशी शैलेश कुमार ने मंगलवार को अनुमंडल कार्यालय नवगछिया में निर्वाची पदाधिकारी अखिलेश कुमार के समक्ष अपना नामांकन पत्र दाखिल किया। मौके पर पूर्व सांसद सह युवा राष्ट्रीय अध्यक्ष शैलेश कुमार उर्फ बुलो मंडल, जिलाध्यक्ष अलग निरंजन पासवान, जिला प्रधान महासचिव संजय मंडल, आपदा के जिला अध्यक्ष अशोक यादव, जिला प्रवक्ता सह मीडिया प्रभारी विश्वास झा सहित कई अन्य उपस्थित थे।
इस बार क्या लगता है आपको? बड़ी उम्मीद के साथ आरजेडी दी है टिकट।
उसका जनता मालिक है, जनता जो करेगी वही होगी।
सर, इस बार चुनाव के मुख्य मुद्दे क्या है, क्या क्या मुद्दे रहेंगे आज बार चुनाव के इस बार के किस?
सबसे बड़ी समस्या यहाँ की युवाओं की बेरोजगारी है और समस्या यहाँ की जो ये बीजेपी और एनडीए की सरकार ने यहाँ के लोगों के साथ जो धुरवापन किया है, यहाँ को लोगों की जनता को जो ठगा है उन्होंने, ये बहुत बड़ी समस्या है उनके साथ।
जी
अपने विधानसभा के वोटरों के लिए क्या संदेश अभी देना चाहते हैं?
यहाँ की
कोरोना काल चल रहा है अभी।
कोरोना काल में हम यही कहना चाहेंगे कि वो अपने आप के सुरक्षित जो दिशा निर्देश दी है सरकार की तरफ से कि सोशल डिस्टेंसिंग, मास्क और ये सैनिटाइजर लगा के रहना है, वो उसको पालन करना है और इसके लिए उनको अपने आप को सुरक्षित रखते हुए आगे की।
जी
नौगछिया का मुख्य मुद्दा क्या है सर?
नौगछिया की मुख्य मुद्दा तो यहाँ सब जिला का सबसे बड़ा मुद्दा है। यहाँ को नौगछिया को पुलिस जिला, ढोलबजा को प्रखंड बनाने का बहुत बड़ी समस्या है।
सर, जैसा कि।
नरेंद्र कुमार नीरज आज करेंगे गोपालपुर विधानसभा से नामांकन। गोपालपुर विधानसभा क्षेत्र से लगातार 3 बार जीत का परचम लहरा चुके नरेंद्र कुमार नीरज और गोपाल मंडल एक बार फिर से एनडीए की ओर से मैदान में हैं। मीडिया सेल जिला संयोजक रवि कुमार ने बताया कि नरेंद्र कुमार नीरज गोपालपुर विधानसभा क्षेत्र से आज बुधवार को नामांकन दर्ज करेंगे। नवगछिया चौथे दिन 6 लोगों ने कटाया एनआर। विधानसभा चुनाव को लेकर नामांकन तिथि के चौथे दिन बिहपुर एवं गोपालपुर विधानसभा चुनाव में नामांकन दाखिल करने के लिए 6 लोगों ने एनआर कटाया है। बिहपुर विधानसभा से भंवरपुर निवासी महेंद्र सिंह पर्चाधारी, नारायणपुर निवासी मोहम्मद हैदर अली, शाहपुर निवासी प्रमोद कुमार आजाद ने एनआर कटाया है, जबकि गोपालपुर विधानसभा से नगरा निवासी राजीव सिंह की पत्नी रुचि सिंह, चास बोकारो के कुंवर सिंह कॉलोनी निवासी प्रदीप सिंह पिता एमपी सिंह एवं तिनटेंगा करारी निवासी शंकर कुमार पिता रामधारी मंडल ने एनआर कटाया है। वहीं बताते चलें कि गोपालपुर विधानसभा में अब तक 12 प्रत्याशी एवं बिहपुर विधानसभा में 9 प्रत्याशी ने नामांकन के लिए एनआर कटाया।
नवगछिया रंगरा में छापेमारी के दौरान 10 लीटर शराब बरामद। नवगछिया के रंगरा पुलिस ने मंगलवार को छापेमारी कर थाना क्षेत्र भवानीपुर चौक के पास से 10 लीटर देसी शराब के साथ कारोबारी को गिरफ्तार कर लिया है। गिरफ्तार कारोबारी भवानीपुर निवासी अंगलेश कुमार पिता सचिदानंद यादव है। कृपया ध्यान दें कि अब खबर 1 मिनट के विज्ञापन के बाद प्रारंभ होगा।
अब पैसा नहीं है बाधा, बस पढ़ने का हो पक्का इरादा। SRM health care and education, all India NAC A grade, NBA college polytechnic, BTech, BCA, MCA, BBA, MBA, hotel and hospital management इत्यादि कोर्स में बिहार स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड की मदद से नामांकन के लिए संपर्क करें। सभी पारंपरिक कोर्स BA, BSc, BCom, MA इत्यादि में भी नियमित दूरस्थ कोर्स के लिए नामांकन की सुविधा उपलब्ध है। हमारा पता है रेलवे स्टेशन के सामने, शिव मंदिर के समीप, नया टोला, Naugachia। 9534338689, 7856914231, 6206224713।
1, 2, 3, come on!
खाने में चाहिए टेस्ट तो सुंदरम है बेस्ट। घर पर मंगवा कर खाएं सुंदरम का खाना। फ्री होम डिलीवरी के लिए अभी कॉल करें 8969339666। माँ Gayatri ply, first floor, auto stand, Naugachia, NH 31। सभी तरह के फास्ट फूड के लिए एक बार जरूर पधारें। Sundaram fast food, Rajendra colony मोड़, स्टेशन के सामने, नवगछिया।
नवगछिया के बीहपुर NH 31 पर सड़क हादसे में पिता पुत्र की गई जान। बीहपुर थाना क्षेत्र के NH 31 मड़वा महंत स्थान के पास मंगलवार की दोपहर में ट्रक और मोटरसाइकिल के टक्कर में दो लोगों की जान चली गई, जिसमें गोपालपुर थाना क्षेत्र के करारी तिनटेंगा निवासी स्वर्गीय सत्यनारायण प्रसाद के 55 वर्षीय पुत्र अरविंद और अरविंद के पुत्र 25 वर्षीय भृगनाथ की जान चली गई। मृतक अरविंद दास के भाई पप्पू ने बताया कि मेरा भाई और भतीजा दोनों खगड़िया जिले के कोलवाड़ा अपने ससुराल से घर करारी तिनटेंगा राजदूत मोटरसाइकिल से आ रहा था, तभी बीहपुर के महंत स्थान के पास ट्रक से आमने सामने की टक्कर हो गई, जिसमें दोनों की जान चली गई। स्थानीय लोगों ने घटना की जानकारी बीहपुर पुलिस को दी, जिसके बाद घटनास्थल पर पुलिस पहुंचकर सबको कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए नौगछिया अनुमंडलीय अस्पताल भेज दिया। वहीं परिजनों ने बताया कि मृतक अपने पीछे दो पुत्र और एक पुत्री को छोड़कर चले गए। मृतक के मौत से परिजनों में मातम छा गया था। सभी दहाड़ मारकर रो रहे थे।
वो रोड दुर्घटना हुई है ट्रक और मोटरसाइकिल से, महंत चौक और ननकार मोड़ के बीच NH 31 सड़क में।
हम्म। हम्म।
तो उसमें भृगुनंदन और बाप बेटा दोनों थे एक मोटरसाइकिल से, जिनकी मृत्यु घटनास्थल पर ही हो गई है।
हम्म। कहाँ के रहने वाले थे?
गोपालपुर साइड के रहने वाले हैं।
कहाँ से आ रहे थे?
कहाँ से रहे थे, उनके पास में आधार कार्ड और ये मिला था, उससे पता चला कि ये लोग गोपालपुर के हैं।
हम्म। हम्म। ठीक।
ना कोलवाड़ा से घर आ रहा था अरविंद और भृगु, और बाइक से आ रहा था, वो रास्ते में एक्सीडेंट हो गया,
कौन? हम्म। हम्म।
उससे उसकी मौत हो गई।
किस जगह ये एक्सीडेंट हुई?
ये हुआ है बीरबन्ना और इंदिरा ग्राम चौक के बीच में,
कहाँ से आ रहे थे वो?
कोलवाड़ा से,
कहाँ पड़ता है?
तेलिया बथान कोलवाड़ा,
कहाँ जाना था?
तीन टंगा करारी।
तो एक्सीडेंट कब हुआ?
ये लगभग 10 बजे लगभग हुआ होगा, 2 बजे।
आप अपना परिचय दे दें।
पप्पू मंडल, तीन टंगा करारी, थाना गोपालपुर, जिला भागलपुर।
कौन हुए? कौन हुए आप?
उसका भाई है,
जो डेथ किया आपका भाई और भतीजा था?
भतीजा है।
नारायणपुर, शिक्षिका से 1 लाख रुपए की छिनतई। नारायणपुर के भवानीपुर थाना क्षेत्र के NH 31 Navodaya चौक पर मंगलवार को लगभग 3:30 बजे प्राथमिक विद्यालय भमरपुर की शिक्षिका मिलन देवी से उचक्कों द्वारा 1 लाख रुपए छिनतई करने का मामला प्रकाश में आया है। शिक्षिका के पति कृष्ण कुमार सिंह ने भवानीपुर ओपी में देर संध्या लगभग 7 बजे घटना की जानकारी देते हुए भवानीपुर ओपी में प्राथमिकी हेतु आवेदन दिया है। ढोलबज्जा, चौथे दिन भी नहीं मिला सचिन का शव, परिजन गहरे सदमे में। ढोलबज्जा के कदवा ओपी थाना क्षेत्र के बालूघाट समीप कोसी नदी में डूबे ठाकुर जी कचहरी टोला कदवा निवासी सुभाष शर्मा के पुत्र सचिन कुमार 12 वर्षीय का शव चौथे दिन भी नहीं मिल पाया है, जिसकी खोज ग्रामीणों द्वारा मंगलवार को कोसी नदी के विभिन्न कोसी धार में खोजा गया। ज्ञात हो कि बीते शनिवार को कदवा के बालूघाट समीप कोसी नदी में डूबने से एक ही परिवार के दो बच्चे शंभू शर्मा के पुत्र अमरीश कुमार व सुभाष शर्मा के पुत्र सचिन कुमार की मौत हो गई थी, जिसमें एक अमरीश कुमार का शव सोमवार को सोकचा के कोसी नदी में मिला। वहीं दूसरे बच्चे सचिन के शव की खोजबीन ग्रामीण स्तर से की जा रही है। नवगछिया लूटकांड के आरोपी गिरफ्तार। नवगछिया थाना क्षेत्र में NH 31 पर पिछले दिनों गुटखा लदी ट्रक के लूट मामले में फरार चल रहे आरोपी भवानीपुर थाना क्षेत्र के मथुरापुर निवासी रंजीत यादव को नवगछिया पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। गिरफ्तारी के बाद पुलिस ने उसे न्यायिक हिरासत में जेल भेज दिया। नवगछिया शराब मामले में एक गिरफ्तार। परबत्ता थाना पुलिस ने थाना क्षेत्र के राघोपुर निवासी भवेश कुमार दास को गिरफ्तार कर लिया है। परबत्ता थाना अध्यक्ष रामचंद्र यादव ने बताया कि भवेश कुमार दास शराब अधिनियम के मामले में प्राथमिकी अभियुक्त था। गिरफ्तारी के बाद उसे न्यायिक हिरासत में जेल भेज दिया गया है। अब आपके शहर नवगछिया में पहली बार फ्लैक्स बैनर प्रिंट हाथों हाथ पाए। Flex print, light board, radium board, name plate, number plate, granite marble पत्थर पर खुदाई के लिए संपर्क करें। विनायक आर्ट, गौशाला रोड, पुरानी गैस ऑफिस के सामने, नवगछिया। मोबाइल 7295830773, 9304367170। विनायक।
अब आपके शहर चौसा में भी शीशम सागवान स्टील पलंग,
उषा फर्नीचर, गोदरेज, त्रिवेणी वैशाली संगम अलमीरा, सोफा, कुर्सी, टेबल,
डाइनिंग सेट सहित ऑफिस के सामानों सहित फर्नीचर एवं फर्निशिंग सहित मिल्टन कंपनी के सभी सामान उचित मूल्य पर उपलब्ध है।
इलेक्ट्रॉनिक सामान जैसे आयरन, पंखा, कूलर, फ्रिज, वॉशिंग मशीन सहित कई अन्य उपलब्ध हैं।
संपर्क करें राकेश जायसवाल 7979850079।
7549683888। Usha furniture, Gandhi Chowk, Kalasan road, Chausa.
1, 2, 3, come on!
खाने में चाहिए टेस्ट तो सुंदरम है बेस्ट। घर पर मंगवा कर खाएं सुंदरम का खाना। फ्री होम डिलीवरी के लिए अभी कॉल करें 8969339666। माँ Gayatri ply, first floor, auto stand, Naugachia, NH 31। सभी तरह के फास्ट फूड के लिए एक बार जरूर पधारें। Sundaram fast food, Rajendra colony मोड़, स्टेशन के सामने, नवगछिया।